Welcome back after the break. और व्यूअर्स, Chat GPT जो कि ओपन एआई की जानिब से मुतारिफ़ करवाया गया और आजकल बहुत से लोग इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी उठाते हैं, लेकिन Chat GPT जो है वो अपने फ़ीचर्स जो हैं उनको एक्चुअली में अपग्रेड कर रहा है और नए नए फ़ीचर्स जो हैं वो मुतारिफ़ करवाए जा रहे हैं। अब Chat GPT ने अ, कुछ नए फ़ीचर्स का इजाफ़ा किया है, जिनमें ये कि आप अपनी कोई भी पिक्चर्स जब Chat GPT को देंगे so it will be able to actually understand और उसके साथ साथ उसको इंटरप्रेट किया जा सकता है, या Chat GPT जो है वो आपको ऑडियो कैप्शंस जो है या आपके साथ कम्युनिकेट भी जो है वो कर सकता है। तो ये जो नए फीचर्स हैं क्या ये लॉन्च हो गए हैं या मुख्तलिफ़ ममालिक में इनको कब लॉन्च किया जाएगा और इस हवाले से इनके क्या फ़ायदे होंगे, इस पर अभी हम बात करेंगे। हमारे साथ digital media expert Waqas Malik इस वक्त शो में मौजूद है। Waqas, thank you so much. Waqas, ये जो रिसेंटली अपग्रेड किया गया है और जो नए फीचर्स हैं, तीन मेन फीचर्स हैं, उनको थोड़ा सा एक्सप्लेन करें, प्लस ये लॉन्च कर दिए गए हैं या ये बाज़ औक़ात ऐसे होता है ना कि कुछ ममालिक में स्टेप बाय स्टेप लॉन्च किए जाते हैं, तो इसको भी थोड़ा सा क्लियर कर दें।
जी जी, thank you so much for having me here. November 2022 में Chat GPT जब आया था तो अभी नवंबर नियरिंग है, तो इन्होंने थ्री फीचर्स ऐड किए हैं कि Chat GPT अब सी कर सकता है, it is able to hear anything and it is able to speak anything. तो ये तीन बेसिकली फ़ीचर्स हैं जिनकी मदद से, जैसा कि आपने बताया कि हम कोई भी उसको इमेज देंगे वो उस इमेज को अंडरस्टैंड कर सकता है, उसको इंटरप्रेट कर सकता है और जो हम उसको फिर प्रॉम्प्ट देंगे बेस्ड ऑन that image वो उसको हमें कम्युनिकेट करके वॉइस के ज़रिए वापस हमें बात कर सकता है। It's more like a personal A I assistant कि जिससे हम बातचीत कर सकते हैं वॉइस के साथ और वो वॉइस के अंदर ही हमें रिस्पॉन्ड बैक भी करेगा। तो इसकी एप्लीकेशंस जो हैं वो बहुत सारी हो सकती हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आप एक टीचर हैं तो आप कोई भी एक वर्कशीट, क्विज़, कोई भी कुछ इस तरह की असेसमेंट उसको दे सकते हैं and it is able to give you precise answers. अगर कोई डॉक्टर है या कोई पेशेंट है तो वो अपनी प्रिस्क्रिप्शन उसको दे के उसको अंडरस्टैंड कर सकता है कि इसके अंदर क्या चीज़ लिखी हुई है। अगर आप कोई एनालिस्ट हैं फॉर एग्जांपल, तो आपने अगर कोई सर्वे का डाटा कलेक्ट किया हुआ है, आप उसको वो इन्फोग्राफिक्स या विजुअल ग्राफिक्स उसको देंगे तो वो उसकी बेस के ऊपर आपको अजम्पशंस, हाइपोथेसिस तक कैलकुलेट करके दे सकता है। इसकी छोटी सी एग्जांपल जो ओपन एआई ने, जो Chat GPT की कंपनी है, उन्होंने जो एग्जांपल दी थी, एक वीडियो उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशन लॉन्च की जब उन्होंने ये फीचर्स लॉन्च किए थे कि एक पर्सन है वो अपनी साइकिल की हाइट, जो बाईसाइकिल है उसकी हाइट को चेंज करना चाहता है। तो उसने क्या किया कि Chat GPT को उसने वो इमेज दी अपनी बाईसाइकिल की और कहा कि मैंने इसकी हाइट चेंज करनी है। तो Chat GPT ने हाईलाइट करके उस एरिया को बताया कि ये लीवर है, इस लीवर के ज़रिए आप इसकी हाइट चेंज कर सकते हैं, उसके लिए आपको ये वाला स्क्रू ड्राइवर चाहिए। फिर उस पर्सन ने अपने एक स्क्रू ड्राइवर का जो बॉक्स है उसकी पिक्चर दी कि इसमें से कौन सा स्क्रू ड्राइवर इसको लगेगा। तो Chat GPT ने बताया कि फ़लाँ रो की फ़लाँ नंबर का जो स्क्रू ड्राइवर पड़ा है वो आप उठा के इसको यूज़ कर सकते हैं।
ज़बरदस्त।
तो दिस is one of जी एग्जैक्टली ये Chat GPT plus जो कि ट्वेंटी डॉलर्स पर मंथ की सब्सक्रिप्शन है और Chat GPT plus का एक और नया फीचर ये है कि वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक का जो डाटा था, जो फ्री Chat GPT, तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बाद Chat GPT को नहीं पता क्या हुआ है।
तो ये लॉन्च हो चुका हुआ है।
Chat GPT की नज़र में अभी भी डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट है, Chat GPT की नज़र में अभी भी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो Chat GPT जो प्लस है उसके पास डाटा अपडेटेड है और साथ ही साथ में उसके पास ये फीचर्स हैं
लेकिन उसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी twenty dollars per month.
exactly Per month की। यस
बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इसके साथ साथ ये देखिए, जिस तरह से आपने मुख्तलिफ ये कहा, ये अभी तो लॉन्च हो चुका है, यानी कि पाकिस्तान में भी जिनके पास पेड सब्सक्रिप्शंस होंगी वो इससे फ़ायदा उठा सकते हैं।
जी जी
एक तो ये फीचर हो गया ना कि आपने उसको कुछ दिखाया, उसने इंटरप्रेट किया, आपको गाइड किया, आपके साथ कम्युनिकेट कैसे कर सकता है Chat GPT?
हम्म Chat GPT के ऊपर एक वॉइस का ऑप्शन आएगा। अभी तक हम जिस तरीके से Chat GPT के साथ कम्युनिकेट करते थे, हम टेक्स्ट की प्रॉम्प्ट लिखते थे उसके साथ। तो यहाँ पे एक मसला ये आता था कि जिसको अच्छी प्रॉम्प्ट लिखना आती थी, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग जो अच्छी कर लेता था उसको अच्छा रिस्पॉन्स मिलता था, जो नहीं कर पाता था उसको अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता था। अब यह है कि just like a voice assistant, हम एक माइक ऑप्शन होगा, हम उसको प्रेस करेंगे और फिर हम बोलेंगे उसके साथ जैसे कि हम बात करते हैं। इवन कि ये मल्टी लिंगुअल भी होगा, हम उसको अपनी उर्दू ज़ुबान में भी बात करेंगे तो ये आगे उर्दू में ही हमें रिस्पॉन्स देगा।
अच्छा, मैंने वैसे ना chat GPT, chat GPT plus की तो नहीं बात करी, Chat GPT को जब मैं अक्सर इस्तेमाल करती हूँ तो मैंने एक दो दफ़ा उर्दू में भी उसको इंस्ट्रक्शंस देने की कोशिश करी। It is able to understand the Urdu language, but होता क्या है कि वो आपको इतना डिटेल्ड आंसर नहीं देता उर्दू में जितना डिटेल में आपको इंग्लिश में मिल जाता है ना, आपको उर्दू में नहीं उतना डिटेल में मिलता।
जी जी ऐसे ही है।
तो बाकी लैंग्वेजेस के साथ भी ऐसे ही है, मतलब English is the main medium अगर आपने अच्छे से कम्युनिकेट करना है, अच्छे से इंफॉर्मेशन ग्रैब करनी है।
आ, जी ऐसा ही है। इसमें दो एक एक सबसे बड़ा जो डिफरेंस है ना उसमें वो ये है कि Chat GPT का जो फ्री वर्जन है वो chat GPT 3.5 open AI engine use करता है। जो Chat GPT plus है वो 4.0 इंजन यूज़ करता है। तो 4.0 सर्टेनली एडवांस्ड है 3.5 से, और उसके पास उर्दू लैंग्वेज या किसी भी दूसरी नॉन इंग्लिश लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करने की और उस, उसके लैंग्वेज के अंदर कम्युनिकेट करने की कैपेबिलिटी फ्री वर्जन से बहुत ज़्यादा है।
अच्छा।
जी, तो इसलिए हम क्योंकि फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हैं, मेजोरिटी लोग फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हैं, तो इसलिए उनको आइडिया नहीं है कि 4.0 कितना पावरफुल है।
हम्म।
तो अभी एक नया फीचर उन्होंने साथ ही में ये लॉन्च किया है कि आप अगर चाहते हैं कि Chat GPT आपकी अपनी वॉइस में आपके साथ कम्युनिकेट, जो आपकी वॉइस है उसी वॉइस में वो कम्युनिकेट करे।
अच्छा, एग्जैक्टली वही वही आवाज़ होगी।
एग्जैक्टली, तो एग्जैक्टली, आप उसको अपना वॉइस का सैंपल देंगे तो वो आप ही की वॉइस में आपसे कम्युनिकेट करेगा और इवन के ये टोन, पिच और इमोशंस के साथ बात करेगा। और जो डायलेक्ट्स होते हैं कि हम जिस तरीके से प्रोनाउंस करते हैं कुछ वर्ड्स को और इस तरीके से टोन और इस तरीके से वो उस उस वॉइस को अडेप्ट करेगा। तो ये फीचर भी सर्टेनली एक बड़ा इंटरेस्टिंग है।
अच्छा, ये जो अभी आप बता रहे हैं, एक तो पिक्चर्स वाला हो गया, अभी ये जो आप कह रहे हैं कि इस तरीके से आपकी आवाज़ को ही कॉपी किया जा सकता है, तो इसके तो नुकसानात भी तो हो सकते हैं ना?
ऑब्वियसली ऐसे ही है। अभी नुकसानात इसके ये हैं कि जो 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 एक एक फ़ेक जो प्रोफाइल्स बनती हैं और जो इस तरीके से फ़ेक आइडेंटिटीज़ जो लोगों की बनाई जा रही हैं, यानी कि हम आजकल के दौर में सोशल मीडिया के किसी भी वीडियो या ऑडियो या इमेज के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते।
नुकसानात क्या हैं, उनको भी डिस्कस कर लें।
और इससे पहले भी जब हम सुनते थे कि जो कोर्ट ऑफ लॉ होती है उसके अंदर वीडियो एंड इमेज या साउंड जो एक प्रूफ होता है उसकी जो ऑथेंटिसिटी होती है वो कम होती है, तो पहले हम यकीन नहीं करते थे क्यों कम होती है, हालांकि वो तो एक सॉलिड प्रूफ है कि एक बंदा वीडियो में आ रहा है। बट आज पता चलता है कि हम एआई जितनी एडवांस हो चुकी है कि हम किसी भी पर्सन की वॉइस को मिमिक करना चाहें, उसकी वीडियो को रिप्रोड्यूस करना चाहें, तो ये सर्टनली बहुत आसान हो गया। तो जितने इसके प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी रिस्क हैं तो डेफिनेटली इसके ऊपर रेगुलेशन
लोग बड़ा खुश हो रहे हैं कि Chat GPT में नए नए फीचर्स आए हैं, अब आप ज़्यादा एआई टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठा सकते हैं।
जी।
ये नहीं पता कि उसके नुकसानात भी फिर बहुत ज़्यादा हैं, स्कैम्स भी तो हो सकते हैं।
ऐसे ही है, इसमें रेगुलेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, स्कैम्स भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, रेगुलेशन की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और सर्टेनली जहाँ पे ग्लोबल पावर्स जो मतलब इंस्टीट्यूट्स हैं, जो स्टेट्स हैं, वो इसको रेगुलेट करने की बातें कर रही हैं, तो सर्टेनली पाकिस्तान लेवल पे भी इसको रेगुलेशन इसकी करनी चाहिए कि इसका एक फेयर यूजेज उसको हम एम्फसाइज करें।
अच्छा, वैसे ये हो सकता है कि आप एक टेक्नोलॉजी अपने हाथों से बना रहे हैं, आप उसके खुद फीचर्स इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, लेकिन फिर ऑब्वियसली उसमें सिक्योरिटी भी आती है, उसमें लोगों की जानों को भी ख़तरा हो सकता है, मल्टीपल लोगों के साथ धोखे हो सकते हैं। उसको मेक श्योर करने के लिए क्या Chat GPT या इस तरह की जो मुख्तलिफ एआई टेक्नोलॉजी है, क्योंकि chat GPT is tip of the iceberg, इससे बहुत कुछ आगे भी है, सो उसको सिक्योर बनाया जा सकता है, कैसे बनाया जा सकता है?
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। अभी ओपन एआई ने जब ये तीन फीचर्स लॉन्च किए, सीइंग, हियरिंग एंड स्पीकिंग के, तो उन्होंने एक जस्टिफिकेशन दी कि हमने इसको लेट इसलिए लॉन्च किया। और दूसरा एक और क्वेश्चन जो साथ ही पूछा गया कि 2021 तक का डाटा ही आपने क्यों उसको लिमिट किया, लेटेस्ट डाटा जो रियल टाइम अभी डाटा हो रहा है, लाइक अभी पेशन गोई चल रही है कि पाकिस्तान में ज़लज़ला आएगा, ये होगा वो होगा, तो हम Chat GPT से ये चीज़ क्यों नहीं पूछ सकते, उसके पास ये लेटेस्ट डाटा क्यों नहीं है? तो चैट ओपन एआई के जो माहिरीन हैं उन्होंने ये बात कही थी कि हम इस एआई को आ, इस ऐसे अनलीश नहीं कर सकते कि वो ख़ुद से पूरे इंटरनेट को स्कैवेंज करे और डाटा कलेक्ट करे, we need to regulate it, monitor it. तो इसलिए ये फीचर्स भी लेट इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाए और 2021 तक का डाटा भी लिमिट किया। तो ह्यूमन इंटरवेंशन जब तक इस इसके प्रोसेसेस के अंदर रहेगी और हम एक मॉनिटर कर रहे होंगे कि ये एथिकली ये चीज़ ठीक है या नहीं है, ये एआई जो लर्न कर रहा है ये चीज़ ये ठीक है या नहीं है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो इंटरनेट से गैदर कर रहा है वो इन्फॉर्मेशन की फेक न्यूज़ तो नहीं है। तो जब तक ये ह्यूमन इंटरवेंशन इसमें रहेगी तो हम इसको रेगुलेट कर पाएंगे। अगर ह्यूमन इंटरवेंशन इससे निकल गई तो डेफिनेटली उसके नुकसानात हैं।
वैसे ये ये वक्त आ सकता है कि ह्यूमन इंटरवेंशन से निकल जाए, जो चेक एंड बैलेंस का निज़ाम है वो आपके हाथों से ही निकल जाए। आप अपने हाथों से ही टेक्नोलॉजी बना रहे हैं, तो वो एटम बम अपने हाथों से ही बनाया था ना, फिर बाद में वो ज़िंदगियाँ तबाह होने लग गई थी।
जी। ये सब ये एआई मेरे ख्याल है एटम बम से ज़्यादा एक डेंजरस है। क्यों? क्योंकि एक कॉग्निटिव एबिलिटी जो इंसान की खुद से किसी चीज़ को परसीव करने की सलाहियत और उसकी बेस पर डिसीजन लेना खुद से, ये कॉग्निटिव एबिलिटी अगर एआई के अंदर आ गई तो उसको सर्टनली ह्यूमन इंटरवेंशन की ज़रूरत ही नहीं होगी।
तो इसके ऊपर बात की जाती है कि क्या कॉन्शियस या सब कॉन्शियस लेवल पे एआई आ सकती है या नहीं आ सकती। तो ये जी, कि उसके अंदर कॉग्निटिव एबिलिटी आ जाए कि वो खुद से अपने आप को ग्रूम कर सके, खुद से अपने आप को ग्रो कर सके।
अच्छा, सबकॉन्शियस लेवल पर भी।
और ये जो स्पेस प्रोग्राम्स होते हैं इसमें भी ये की जाती है कि अब लेट से आप मार्स के ऊपर कोई प्रोग्राम भेज रहे हैं, जब तक वो आपका रोवर मार्स तक पहुंचेगा तब तक वो टेक्नोलॉजी भी ऑब्सोलीट हो चुकी होगी।
हम्म।
तो बातें ऐसी की जा रही हैं इस टाइम, इसके ऊपर काम किया जा रहा है कि ऐसे ए आईज़ तैयार करने के ऊपर मेहनत की जा रही है कि जो वहाँ का हार्श एनवायरनमेंट मार्स का जो हमने भी नहीं देखा, उसके मुताबिक अपने आप को अडेप्ट कर सकें और अपने आप को चेंज भी कर सकें।
अच्छा देखिए, अभी हम क्योंकि इसके चले हमने थोड़े से नेगेटिविटीज़ भी डिस्कस कर ली, लेकिन इसके पॉजिटिव पहलू मज़ीद क्या क्या है, या आप, मैं, बहुत से लोग जो हमें इस वक्त देख रहे हैं वो इससे कैसे बेनिफिट हासिल कर सकते हैं।
जी।
तो मज़ीद इस तरह से बता दें कि बीइंग एन एंकर मैं किस तरह से इससे फ़ायदा ले सकती हूँ, बीइंग एन आईटी एक्सपर्ट और सोशल मीडिया एक्सपर्ट आप इससे कैसे फ़ायदा ले सकते हैं, हर इंसान अपनी फील्ड से कैसे फ़ायदा ले सकता है using all these three features.
आ, जी, this is a very good question. जैसे कि एक मीडिया इंडस्ट्री या मैं टेलीविज़न इंडस्ट्री से बात करूँ तो अगर लेट से एक कैमरा मैन है, वो देखना चाहता है, या फिर आप एंकर पर्सन है, आपने एक स्टेज सेट बनाया हुआ है, आप Chat GPT को अपने सेट की पिक्चर देंगी और उससे पूछेंगी कि क्या ये मेरा सेट सिनेमेटोग्राफी वाइज ठीक है या नहीं है, लाइटिंग जिस तरह मेरे सब्जेक्ट के ऊपर जा रही है ये ठीक है या नहीं है, और उसको इम्प्रूव कैसे किया जा सकता है। तो Chat GPT के पास अब ये एबिलिटी है कि वो उस इमेज को इंटरप्रेट करके, एंड सर्टेनली Chat GPT ने पूरे इंटरनेट का सारा सिनेमेटोग्राफी का डाटा पढ़ा हुआ है, so it is more expert than anybody else.
हम्म। अच्छा।
ठीक है, तो वो आपको पूरे शॉट की कंपोजिशन बताएगा कि आपके शॉट में ये ब्लैंक स्पेस है, इसको इस तरीके से फिल किया जा सकता है, ये लाइटिंग आपके सब्जेक्ट पे इस जगह ऐसे उस इस तरह किया जा सकता है। और अगर मैं अपनी बात करूँ या हमारी इंडस्ट्री की बात करूँ तो डिजिटल मार्केटिंग के तौर पे अगर मैं लेट से मैंने ऐड कोई चलाया ई कॉमर्स स्टोर का, अपने क्लोथिंग स्टोर का, और मैं उसको पिछले थर्टी डेज़ की परफॉर्मेंस का एक स्क्रीनशॉट दूँ कि ये मेरे ऐड की परफॉर्मेंस रही है, तो इसकी बेस पे अब मुझे नेक्स्ट कैंपेन कैसी चलानी चाहिए। तो being a expert marketer Chat GPT अपने पूरे इंटरनेट के एक्सपीरियंस को जो उसने कलेक्ट किया हुआ उसकी बेस पे मुझे एक नेक्स्ट स्ट्रेटजी बना के दे सकता है। इवन के एक एक्सपेरिमेंट किया गया कि इंसेप्शन जो मूवी है, इंसेप्शन मूवी का एक एक flow chart basically chat GPT को दिया गया और उस पर कहीं भी नहीं लिखा था कि ये इंसेप्शन मूवी का प्लॉट है।
हम्म, हम्म।
तो Chat GPT ने खुद उसको अंडरस्टैंड किया और बताया कि ये इंसेप्शन मूवी का प्लॉट है और इसमें इस इस तरीके से इस तरह की बातें हो रही हैं। तो अगर कोई प्रोग्रामर है फॉर एग्जांपल, तो जिस तरह हम प्रोग्रामिंग में देखते हैं कि स्टिकी नोट्स में हम पूरे फ्लोज और प्रोसेसेस बनाते हैं कि ऐप है तो
वो Chat GPT के पास भी ऐसी चीज़ें जो हैं वो पड़ी हुई हैं।
जी जी ऐसे ही है। तो ऐप है तो ऐप हमने बनाई है फॉर एग्जांपल, तो उसमें ये स्क्रीन होगी, फिर ये स्क्रीन होगी, ये स्क्रीन होगी, हम उसको पूरे सिर्फ उस माइंड मैपिंग का स्क्रीनशॉट देंगे और उसे कहेंगे इसका कोड लिख के दो, तो वो उसको पूरा कोड लिख के दे देगा।
हम्म।
तो इसकी एप्लीकेशंस बहुत सारी हैं कि जिनको हम इसको यूज़ कर सकते हैं।
ज़बरदस्त। ये तो तमाम चीज़ें इतनी ऑब्वियसली हर चीज़ का एक वो कहते हैं ना पॉजिटिव इस्तेमाल भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं, डिपेंड्स ऑन यू कि आप उससे कैसे फ़ायदा उठाना चाहते हैं या आप उसका इस्तेमाल कैसे करते हैं। वो इंटरनेट भी के, के बारे में भी हम यही कहते थे कि मतलब excess of everything is bad, या इंटरनेट का भी आप गलत इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
Same is the case with the chat GPT और आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी।
जी बिल्कुल।
सो इससे भी अगर आप फ़ायदा हासिल करना चाहें, अगर आप ग्रो करना चाहें, सो आपके पास चांस है, और अगर आपने इससे कोई स्कैम करना है, कोई धोखा करना है, तो वो भी आपके अपने पास ही है। Thank you so much Waqas ने इतने अच्छे तरीके से, हमेशा की तरह बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया। मुझे समझ, मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि जो लोग इतने मतलब एआई को एक्सप्लेन करते हैं वो कितने इंटेलिजेंट होते होंगे।
Thank you so much.
Thank you so much Waqas for joining us in Good Morning Lahore. Viewers, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, तो मुलाकात करेंगे इस ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. और व्यूअर्स, अभी कुछ सियासी मामलात को डिस्कस करना चाहूँगी आपसे। इस वक्त मुस्लिम लीग नून की अगर हम बात करें तो मुस्लिम लीग नून की सियासत और इसमें अगर हम तमाम मामलात देखें तो तमाम चीज़ें जो हैं वो नवाज़ शरीफ साहब की वतन वापसी के गिर्द घूम रही हैं। 21 अक्टूबर की डेट जो है वो दी गई है, लेकिन अभी भी आ, कुछ तज्ज़ियाकार ऐसे हैं जिनको डाउट है कि शायद 21 अक्टूबर को वापसी नहीं होगी। प्लस इस वक्त जो सबसे बड़ी बात वो ये है कि मुस्लिम लीग नून के पास आम इंतखाबात के लिए बयानिया क्या होगा। मज़ाहमती बयानिया जिसका इंदिया भी दिया था नवाज़ शरीफ साहब ने, लेकिन फिर ये बात की गई थी कि शहबाज शरीफ साहब लंदन गए हैं, उनको समझाया है कि इस तरह का जो बयानिया है मुस्लिम लीग नून की सियासत को नुकसान पहुंचा सकता है। सो स्टेप बैक मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने कर लिया है, लेकिन आइंदा आम इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून के पास क्या बयानिया होगा। फिर अगर हम देखें तो परसों वाला जो आ, आ, मुस्लिम लीग नून का एक जलसा था, लेकिन अब ये कहा जा रहा है it was just a corner meeting, लेकिन उसमें कोई खातिर ख्वाह लोग जो हैं वो पीएमएलएन इकट्ठे नहीं कर पाई। सो ये तमाम चीज़ों पर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त नाइब सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मियाँ अतर साहब शो में मौजूद हैं। मियाँ अतर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो अभी भी कन्फ्यूजन थोड़ी सी पाई जा रही है मियाँ साहब की वापसी को लेकर, तो 21 अक्टूबर आपके आपके ख़्याल में हतमी डेट है या इसमें कोई तब्दीली हो सकती है?
जी welcome. जी अब तो कल रात से मियाँ साहब का टिकट भी बुक हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हतमी है इंशाअल्लाह ताला इक्कीस अक्टूबर को मियाँ साहब आएंगे और पाकिस्तान की अवाम, जो पाकिस्तान के लोग इंशाअल्लाह ताला मियाँ साहब का भरपूर इस्तकबाल करेंगे। तो इक्कीस फ़ाइनल है इंशाअल्लाह।
21 जो है वो फाइनल डेट है। अच्छा, इसके साथ साथ इस वक्त मुस्लिम लीग नून की क्या तैयारियां चल रही हैं आइंदा आम इंतखाबात को लेकर?
जी बिल्कुल, फ़िलहाल तो जितनी भी मुस्लिम लीग नून इस टाइम मियाँ साहब के इस्तकबाल के लिए तैयारियां कर रही है, जहाँ भी जाएं, जिस हल्के में भी जाएं, आपको जोश व खरोश नज़र आएगा कि जिस तरीके से, क्योंकि अवाम के पास एक ही उम्मीद की किरण है, वो है मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ। तो मियाँ साहब के दौर में जैसे कि पहले आपने देखा तेरह से सत्रह तक जब तक मियाँ साहब थे और हमारी माशी सूरत हाल क्या थी, हमारा महंगाई का आलम क्या था, आज महंगाई का आलम क्या है, तो मियाँ साहब ही एक वाहिद उम्मीद की किरण नज़र आती हैं पाकिस्तान में कि मियाँ साहब इंशाअल्लाह आएंगे, हालात बेहतर हो जाएंगे। जिस तरह आज गरीब पिस रहा है, हर तरफ से महंगाई है, बिजली के बिल हैं और माशियत की इतनी बुरी हालत है, तो मैं समझता हूँ कि जब तक मियाँ साहब पाकिस्तान नहीं आते, मियाँ साहब आके इसको नहीं संभालते, जिस तरह उन्होंने 2013 में आके जैसे गवर्नमेंट बनी और उस टाइम बिजली लोड शेडिंग के बहुत बुरे हालात थे, हमारी एक लॉ एंड आर्डर की सिचुएशन बहुत ख़राब थी, तो उसको उन्होंने आके बेहतर किया।
लेकिन आप ये देखें, जिस तरह से आप ये बात कह रहे हैं कि अवाम को मियाँ साहब में एक उम्मीद की किरण नज़र आती है, लेकिन अगर हम परसों देखें तो मुस्लिम लीग नून जो है, मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा का जो जो उन्होंने जलसा किया, उसमें वो खातिर ख्वाह लोग जो हैं, वो अमाउंट जो है लोगों की वो इकट्ठी नहीं कर पाई, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
वो वो एक एक ऐसा पावर शो नहीं हमने किया या ऐसी चीज़ नहीं थी। ये तो जस्ट हर एरिया में, हर हर इलाके में मरियम नवाज़ हमारी लीडर हैं, इस टाइम वो लीड कर रही हैं पूरे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, तो वो जा रही हैं हर एक एम एन एस के पास, एम पी एस के पास। तो वो जस्ट मलिक रियाज साहब जिन्होंने वो अरेंज किया था, जस्ट वहाँ के लोग थे, इलाका के लोग थे, ना कि उसके बिल्कुल बराबर वाला हल्का भी कोई उसमें शामिल नहीं हुआ था। तो ऐसा नहीं है हमको वो ऐसा पावर शो कर, कर रहे थे। पावर शो इंशाअल्लाह ताला हम करेंगे इक्कीस अक्टूबर को, जिसमें सारी दुनिया पूरा पाकिस्तान इकट्ठा होगा, पूरा पाकिस्तान नज़र आएगा, वो आपको नज़र आएगा, पब्लिक आई है मियाँ साहब के लिए।
बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, एक और ये बात, इसको भी थोड़ा सा क्लियर कर दें कि ये भी कहा जा रहा है कि अगर मियाँ साहब को आइंदा ये जब अभी 21 अक्टूबर, इससे पहले अगर अदालतों से रिलीफ ना मिला तो वापसी जो है वो शायद ना हो पाए। सो आपको लगता है कि अदालतों से रिलीफ मिलेगा, आएंगे, अदालतों का सामना करेंगे, ये तमाम चीज़ें, इसको आप कैसे देखते हैं?
जी बिल्कुल, जो अभी तक जो मैंने देखा है कि हमारी जितनी भी कानूनी टीम है वो उसको देख रही है, तो मियाँ साहब का हक है कि प्री अरेस्ट बेल इनको मिलेगी, उसके बाद वो अपना अदालतों का सामना करेंगे, जाएंगे अदालत, अगर अदालत ने उनको रिलीफ दिया ठीक है, अगर जैसे भी मतलब उनके लिए हमारी जो कानूनी टीम मियाँ साहब को मशवरा दे रही है, मियाँ साहब उसके ऊपर अमल करेंगे और बिल्कुल अदालतों का सामना करेंगे। अदालतों ने रिलीफ दिया तो मियाँ साहब बाहर रहेंगे, ना रिलीफ दिया तो जिस तरह अदालतें कहेंगी मियाँ साहब उसको फेस करेंगे।
बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इस सब के साथ साथ आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से इस वक्त जो आ, मुस्लिम लीग नून का बयानिया है वो बहुत डिस्कस हो रहा है कि अभी तक कोई बयानिया जो है वो नहीं दिया गया, तो शायद 21 अक्टूबर जब मीनार पाकिस्तान पर जलसा किया जाए तो तब कोई बयानिया जो है वो दिया जाए। लेकिन आपको क्या लगता है आइंदा आम इंतखाबात के लिए मुस्लिम लीग नून के पास क्या है दिखाने को? क्योंकि अगर हम शहबाज शरीफ साहब का ये टेन्योर देखें जो डेढ़ साल की उन्होंने हुकूमत की है, इसमें बड़े सख्त फ़ैसले भी ऑब्वियसली मुस्लिम लीग नून ने लिए, लेकिन जो उनका अपना वोटर सपोर्टर है वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा नाला नज़र आ रहा है। तो what do you think बयानिया क्या होगा और फिर वो बयानिया जो अवाम में पज़ीराई भी हासिल कर सके?
बिल्कुल, चूँकि इस टाइम जो पिछला साल या सवा साल हमें मिला वो इस तरह की पोजीशन थी कि आप एक घर में रहते हो, उस घर की हालत इस तरह है कि उस घर के बर्तन तक बिक, बिक चुके हुए हैं, तो उस घर को आपने संभाल संभालना है, संभाल के आपने अगर उसका रेंट भी देना है, उसके बिजली के बिल भी देने हैं, उसको सब कुछ करना है। ये हाल थी मेरे पाकिस्तान की जब मियाँ शहबाज़ शरीफ ने आके संभाला कि उस वक़्त जो दूसरे हमारे मुखालफिन थे वो कह रहे थे डिफ़ॉल्ट हो गया, डिफ़ॉल्ट हो गया, डिफ़ॉल्ट कर दिया, आपने सुना सब टीवीयों पे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो ये कहते हैं कि ये सीनियर्स हैं, पुराने हैं, ये कर सकते हैं, उन्होंने कर दिखाया कि डिफ़ॉल्ट से पाकिस्तान को बचाया। महंगाई हुई, बिल्कुल हुई, हर चीज़ गरीब परेशान हुआ इसमें बिल्कुल। अभी यही है कि इंशाअल्लाह ताला आगे वो एक साल का टाइम था जब इनको पूरा टन्योर मिलेगा, जिस तरह इन्होंने बारह से लेकर सत्रह तक महंगाई को भी कम किया और अपनी जो है सूरत हाल को लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को भी बेहतर किया, नौकरियां भी लोगों को फराहम की, हॉस्पिटल्स भी बने, तालीम को भी आम किया। तो इसी तरह इंशाअल्लाह ताला आपको अगला टन्योर जो चौबीस से इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आएगी और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब उसको लीड करेंगे, तो अल्लाह के फ़ज़ल से उसी तरह पाकिस्तान के अंदर बेहतरी नज़र आएगी जिस तरह बारह से सत्रह तक लोगों को नज़र आई।
बिल्कुल ठीक हो गया। लेकिन बयानिया ऑब्वियसली मैंने मैंने सवाल ये किया था कि आपके ख्याल में इस वक्त मुस्लिम लीग नून के पास क्या बयानिया है और वो बयानिया जो वोटर सपोर्टर में पजीराई हासिल कर सके।
जी जी।
जब हम 2017 की अठारह की बात करें इलेक्शंस की, तो वोट को इज़्ज़त दो बयानिया जो था उसने बड़ी पजीराई हासिल की थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये देखा गया कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामलात ख़राब हुए तो यही बयानिया उनके पास चला गया। अब ये बयानिया जो है वोट को इज़्ज़त दो वाला, वो मुस्लिम लीग नून उसका फ़ायदा नहीं उठा सकती obviously. So what do you think, क्या मंशूर क्या होगा, बयानिया क्या होगा?
बयानिया और मंशूर तो इंशाअल्लाह ताला मियाँ साहब आकर ख़ुद ही देंगे, लेकिन अभी फ़िलफ़ौर तो उनको आगे यही देखना है जिस कंडीशन में इस टाइम पाकिस्तान खड़ा है, जिस मुश्किल में इस टाइम पाकिस्तान की अवाम खड़ी है, जिसमें हर इंसान को कुछ समझ नहीं है किसकी तरफ जाएं, क्या करें, क्योंकि पिछला दौर हमारा बदकिस्मती से बहुत ही मुश्किल दौर गुजरा है अवाम के ऊपर। तो इंशाअल्लाह ताला बयानिया मियाँ साहब यही लाएंगे कि जिन जिन लोगों ने ये हाल किया है पाकिस्तान का, जिन लोगों हमने दोबारा उनको मौका नहीं देना, हम दोबारा उनको नहीं आने आगे आने देंगे। आपने देखा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ तीन दफ़ा के वज़ीर आज़म रह चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जब जब उनका दौर मिला, जब जब उनको टाइम मिला और उन्होंने आके पाकिस्तान को डिलीवर किया, सर्व किया। तो अभी भी इंशाअल्लाह ताला अवाम समझती है, क्योंकि ये पहले अवाम इनको देख चुकी है। जो हमसे पहले अभी लोग हमारे मुखालफिन रह कर गए, उन्होंने बातें तो की, दावे तो किए, नारे तो लगाए, लेकिन कुछ बेहतरी नहीं की, सवाए एक अपनी ज़ाती अना के लिए, ज़ाती तस्कीन के लिए लोगों को चोर बोला, बुरा बोला, भला बोला, बदतमीज़ी का तूफ़ान गर्म किया। उसके अलावा पाकिस्तान ना तरक्की की, पाकिस्तान उल्टा बैकवर्ड गया, उल्टा पीछे गया।
लेकिन आप देखें, अगर आइंदा आम इंतखाबात के नतीजे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो हुकूमत बनाती है, तो मंशूर में या आपको क्या लगता है कि आ, मसाइल की जो फ़हरिस्त होगी उसमें प्रायोरिटी कैसे दी जाएगी और किन को सबसे पहले जो है वो एड्रेस किया जाएगा, चैलेंजेस क्या होंगे मुस्लिम लीग नून के लिए अगर आइंदा आम इंतखाबात के नतीजे में मुस्लिम लीग नून बरसर इक़्तिदार आती है तो?
ऑब्वियसली बात है, ये जो एक इस टाइम हमारी माशियत है ये बहुत डिस्टर्ब हो चुकी है, इसको संभाला देना है। ये जैसे ही संभलती है तो आवाम को रिलीफ मिलेगा, आवाम को कुछ चीज़ें सस्ती होंगी। उतनी सस्ती तो नहीं हो सकती जितनी सस्ती कि मियाँ साहब के दौर में थी, चूँकि वो बहुत पीछे गुजर चुका है। उसको बेहतर करेंगे, जो भी माहौल नौकरियाँ फ़राहम करेंगे, जो स्कूल्स बच्चों के लिए मतलब जो बेहतरी से बे, बेहतरी करेंगे कि आवाम के लिए जो भी रोज़ रोज़मर्रा की चीज़ें हैं उनको सस्ती करेंगे। लाइक आजकल बिलों से लोग बहुत डिस्टर्ब हैं, बिजली को सस्ती करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और जैसे ही हमारा ये डॉलर जिस तरह नीचे आना शुरू हो गया है, अल्लाह के फ़ज़ल करम से इंशाअल्लाह जैसे ही हमारी स्टेबिलिटी आएगी, पाकिस्तान के अंदर को गवर्नमेंट बनती है, तो मुझे उम्मीद है कि इससे भी नीचे आएगा डॉलर। और जब डॉलर नीचे आएगा तो उससे पेट्रोल हमारा नीचे आता है, उससे हमारी महंगाई कम होती है।
अच्छा, अगर हम ये एक और चीज़ देखें तो इस वक्त आम आदमी जो है वो महंगाई की वजह से और मुल्की मुआशी हालात की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। हर इंसान जो है वो इस वक्त महंगाई का रोना रो रहा है। सो जब आप हलके में जाते हैं तो वहाँ पर जो अवाम है वो क्या गिला शिकवा करते नज़र आते हैं, उनका सबसे बड़ा मसला क्या है और क्या चाहते हैं इस वक्त लोग, किस किस तरीके से चीज़ों को जो है वो बेहतर किया जा सके?
ऑब्वियसली बात है, अवाम को, अवाम भी अब जाग चुकी है, अवाम को भी शऊर है कि ये किया धरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का नहीं है। जब हम लोग लोग हल्के में जाते हैं, लोग हमें रिस्पेक्ट देते हैं, लोग हमें इज़्ज़त से मिलते हैं, तो उनको पता है ये जो पहले हो चुका है 2013 से 17 तक जो जिस तरीके से इतनी स्मूथली गवर्नमेंट चल रही थी, चीज़ें महंगी नहीं थी, महंगाई नहीं थी, माशियत हमारी इतनी डिस्टर्ब नहीं थी, तो अब वो लोग जान चुके हैं कि ये किसने किया है, किसकी वजह से हुआ है। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वजह से नहीं हुआ, पाकिस्तान नून के मुखालफिन जो इन, इनके ऊपर बातें कसते थे, ये सारा उनका किया धरा है। अब अल्हम्दुलिल्लाह अवाम हमें साथ दे रही है, जिस तरह ही इलेक्शन होंगे तो इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून भारी अक्सरियत से इंशाअल्लाह ताला कामयाब होगी। कामयाब होकर पाकिस्तान को वापस उसी तरह तेरह और सत्रह के दौर में लेके जाएगी जिस तरह उस तरह बेहतरी चल रही थी, माशियत बेहतर थी, चीज़ें सस्ती थी और लोगों के लिए रोज़गार था, रो, रोज़गार फ्राहम करेगी इंशाअल्लाह ताला।
अच्छा, एक ये कि अब हल्का बंदियाँ जो है वो चेंज हो रही हैं, आपका ज़्यादा ऑब्वियसली जो असर रसूख है, आपने ज़्यादा काम किया होगा, अपने पुराने हलकों में किया होगा, सो आपके लिए इस वक्त क्या चैलेंजेस जो हैं वो सबसे ज़्यादा दरपेश हैं हल्का बंदियों के बाद जो है नए हलकों में जब आप जाएंगे?
जी। ऑब्वियसली बात है, एक जगह पे आपका वर्क होता है, एक जगह पे आप लोगों को जान जाते हैं, आपको लोग जान जाते हैं, आपका एक रेफरेंस बन जाता है, आपने लोगों के साथ आपकी बैठक हो जाती है, तो नई जगह पे जाके थोड़ी मुश्किल तो होती है आपका तारुफ़ होना, आपको पहचान कराना, क्या मतलब आपका ताल्लुक़ बनना। बट लेकिन अब मेरा ख्याल है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अलावा पब्लिक के पास, अवाम के पास ऑप्शन ही नहीं है, कोई दूसरी ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन कोई है ही नहीं, तो इस वजह से हमें कोई पंजाब में तो कोई मुश्किल पेश नहीं आ रही।
अच्छा, यानी आपको लग रहा है कि पंजाब में जो है आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है। अच्छा, जो नवाज़ शरीफ साहब की वतन वापसी को लेकर इस वक्त प्लान क्या है? एक एक तो जलसा करना है ना, लेकिन इसके लिए जो हर एम पी ए को, जो साबका आपके एम पी ए थे, उनको जो टास्क दिया गया है तकरीबन 500 के करीब लोगों का, लेकिन इसके साथ साथ एक और ये चीज़ भी कही जा रही है कि कोई एक सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट वो जो है इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है और ये पता लगेगा कि कितने कारकुन बाहर निकले हैं, कितने नहीं निकले। इस हवाले से कोई डिटेल्स हमारे साथ अगर आप शेयर करना चाहें।
इस हवाले से यही है कि ये हर पार्टी के अंदर अपना एक तंजीमी एक सिस्टम होता है। हमारा अल्हम्दुलिल्लाह जितना पाकिस्तानी मुस्लिम लीग नून का तंजीमी ढांचा मजबूत है, इतना किसी पार्टी का मैंने नहीं देखा आज तक। तो वो जो भी है वो एक अपना एक इंटरनल होता है कि आपने कितने कितने बंदे लेकर जा रहे हैं, कितने बंदे शो कर रहे हैं। वो एक इंटरनल अपना एक हमारा तंजीमी ढांचा है जिसके अंदर सदूर हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं, इस तरह पूरी एक हमारी कैबिनेट बनी हुई है। नीचे भी हर हलके के अंदर, हर इलाके के अंदर, हर काउंसलर, हर यूसी के अंदर। तो इसी तरीके से इंशाअल्लाह ताला सारे दोस्त मियाँ साहब के इस्तकबाल के लिए निकलेंगे और अपनी अपनी जो जो कंट्रीब्यूट होगा करेंगे इंशाअल्लाह ताला।
अच्छा, इस सब के साथ साथ एक और ये चीज़ जो यहाँ पर मैटर करती है कि मियाँ साहब की वापसी को लेकर और ये जो आपने कहा कि ये तमाम चीज़ें जो हैं ये इंटरनल मामलात हैं, लेकिन इसमें आ, क्या सिंध से, क्या के पी के से और क्या बलूचिस्तान से भी लोग आएंगे 21 अक्टूबर को? क्योंकि देखें, अगर हम मौजूदा हालात की बात करें तो आम आदमी परेशान है। इस परेशानी के आलम में, इस महंगाई के दौर में लोगों का घरों से निकलना ये भी मुश्किल है। और दूसरा ये भी बात कही जा रही है कि के पी के में इस वक्त पी एम एल एन की अगर हम बात करें तो उनके मुकाबले में अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और चेयरमैन पी टी आई की मकबूलियत अभी भी वहाँ पर है। तो इस पर आप क्या कहेंगे? और दूसरा, क्या मुख्तलिफ़ सूबों से लोग आएंगे?
जी बिल्कुल, इंशाअल्लाह ताला पूरे पाकिस्तान से मियाँ साहब के इस्तकबाल के लिए लोग मीनार पाकिस्तान में जमा होंगे। बिल्कुल हालात मुश्किल हैं, प्रॉब्लम है, लोग प्रॉब्लम में हैं। अब अगर इस टाइम भी लोग आके नहीं खड़े होंगे मियाँ साहब के साथ तो आप क्या नज़र आता है कि आपको आगे हालात अच्छे कैसे होंगे? कोई तो रहनुमा चुनना है, कोई तो लीडर को बुलाना है, किसी को तो उन्होंने बुलाना है। तो जो कि मैंने पहले भी बता चुका हूँ कि पब्लिक की नज़र इस टाइम मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के ऊपर है, अवाम की नज़र पाकिस्तान की जितनी अवाम है वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के ऊपर ये कि एक ही वाहिद हल है कि मियाँ साहब आ जाएँ और हमारे हालात बेहतर हो जाएँ। घर बैठ के मैं परेशान हूँ तो परेशानी दूर नहीं होगी, मुझे निकलना पड़ेगा, मुझे कुछ करना पड़ेगा। तो यही सोच है पूरे पाकिस्तानी अवाम की कि इंशाअल्लाह ताला मियाँ साहब आएँ, मियाँ साहब आके लीड करें, लोग निकलेंगे। मुश्किल है, प्रॉब्लम है, तकलीफ़ में हैं लोग, तो इसी तकलीफ़ को दूर करने के लिए हमें कोई प्रॉब्लम होती है, तकलीफ़ होती है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, हॉस्पिटल जाते हैं। तो ये तकलीफ़ अब वही है कि मियाँ साहब आ रहे हैं, मियाँ साहब को वेलकम करें भरपूर, मियाँ साहब को, मियाँ साहब का साथ दें ताकि मियाँ साहब अच्छे तरीके से इसको वन थर्ड मेजोरिटी के साथ आएँ, आके लीड करें पाकिस्तान को।
अच्छा, इसके साथ साथ मैं वैसे आपसे एक और ज़ाती सवाल आपका मतलब ये भी पूछना चाहूँगी कि अगर आपको देखें यू आर यंग, लेकिन आपने पॉलिटिक्स को ज्वाइन क्यों किया, इसके पीछे वजह क्या थी, मकसद क्या था, कितना अरसा जो है आपको पी एम एल एन के साथ वाबस्ता हुए हो चुके हैं?
पी एम एल एन को सपोर्ट तो मैं बड़ी जब से होश संभाला है तब से मेरा वोट बना है तब से मैं करता आ रहा हूँ, और ज्वाइनिंग मेरी अभी तकरीबन एक साल से हुई है पी एम एल एन उनके साथ। मैं हर इंसान देखता है मैं एक बिज़नेस मैन हूँ, मैंने एक अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है मैं एक अच्छे बिज़नेस को रन कर रहा हूँ, अथर एसोसिएट का सी ई ओ हूँ, मेरे सात ऑफिस हैं और अल्लाह का शुक्र है कि ये मैंने जब देखा कि ये जिस तरीके से पिछली गवर्नमेंट हमारी गुजरी उसके अंदर शो ऑफ किया गया, नौजवान को बदतमीज़ बनाया गया, नौजवान को ना कि ये सिखाया गया कि हमें बिज़नेस की तरफ जाना चाहिए, बिज़नेस करना चाहिए, नौकरियों के लालच दी गई, नौकरियों के दावे किए गए, बट दिया कुछ नहीं गया। तो मैंने ये सोचा कि मैं क्यों ना अपना कंट्रीब्यूट करूं अपने पाकिस्तान के लिए। अल्लाह ने मुझे एक वसाइल दिए हैं, अल्लाह ने एक मुझे सिस्टम दिया है, तो मैं उस सिस्टम में जाके मेरे मेरे हल्का के अवाम मुझे पता है किस तकलीफ़ के अंदर है, जहाँ मैं रहता हूँ। हर इंसान जहाँ जहाँ से वाबस्ता होता है उसको उसके इलाके के प्रॉब्लम्स ज़्यादा अच्छे तरीके से पता होते हैं। इसी तरह मेरे हल्का के अवाम, मेरे लोग मेरे पास आते थे, कहते थे, उनके कुछ काम ऐसे थे जो कि मैं बग़ैर पावर में आए नहीं कर सकता। वैसे तो सपोर्ट तो जितना भी कर सकूँ करता था, लेकिन कुछ ऐसे काम थे, फॉर एग्ज़ाम्पल किसी का कोई पुलिस का मामला बन गया है तो पुलिस तो मेरी नहीं सुनेगी, मैं कौन हूँ।
हम्म।
इसी तरह किसी के बच्चे का कोई एडमिशन का कोई मामला है, किसी की स्कूल का मामला है, किसी की नौकरी का मामला है, तो मैं कितनी नौकरियाँ दे सकूँगा अकेला इंडिविजुअली एक मैन। तो इसलिए फिर मुझे ज़रूरत पड़ी कि मैं एक इसको एक किसी ना किसी पार्टी को ज्वाइन करूँ। मैंने देखा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से बेहतर मुझे जब कोई और जमात नहीं लग रही थी, तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह इसको ज्वाइन किया और इसके साथ चल रहा हूँ। और अपने इलाका के मसाइल और पहले भी हम हल करते आ रहे थे, अब इसके साथ मिल के हमें ज़्यादा आसानी हो रही है, ज़्यादा हमें इजी फील हो रहा है कि हम लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं और लोगों को हम बिज़नेस की तरफ तवज्जो दिला रहे हैं। चूँकि
देखें, बहुत से सियासतदान यही कहते हैं कि हम आवाम की खिदमत की गर्ज़ से सियासत में आए हैं, लेकिन अक्सर लोग ये फिर गिला भी करते हैं कि हमारे वोटों की ताकत से ही आप लोग इक़्तिदार में आते हैं, आपको सीटें मिलती हैं, लेकिन जब आपको खिदमत का मौका मिलता है तो तब जो है वो आंखें फेर ली जाती हैं। ये गिला अक्सर हलकों के लोग जो हैं वो कर रहे होते हैं। आपने किस तरह से सोचा है कि यानी अगर आप को आप सीट जीतते हैं, आप कामयाब होते हैं, आप किस तरह से डिलीवर कर पाएंगे? क्योंकि एक ये गिला जो बहुत से हलके के लोग अक्सर कर रहे होते हैं कि हमारे पास तभी आया जाता है जब वोट चाहिए होते हैं। जब आप ए वंस कोई भी रहनुमा या लीडर जो है वो विन कर लेता है वो सीट, उसके बाद वो जो पाँच साल या जितने भी साल वो हुकूमत रहती है वो अवाम में नहीं आते।
मैं एक रवायती सियासतदान नहीं हूँ, आपने बिल्कुल ठीक सवाल किया। मेरा भी ये गिला होता था चंद साल पहले जब तक मैंने ज्वाइन नहीं किया था, तो बिल्कुल इसी तरह होता है। और जब इलाका इलाके से बंदा खड़ा हो या इलाके का बंदा हो, उससे ये गिले नहीं होते, चूँकि वो तो होता ही इलाके का है, वो तो नज़रें फेरे कैसे फेरेगा, उसने तो इलाके में जाना है, उसने ये नहीं है कि सिर्फ इलेक्शन में जाना है, उसने तो इलाके में ही रहना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसी वजह से मैंने ये डिसीजन लिया और मैंने अपने इलाका के लोगों के लिए लिया। अभी तो मैं फ़िल फ़िलहाल अपने एक इलाका को ही लीड कर सकूँगा और करता आ भी रहा हूँ, लोगों को पता है मेरा अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं इलाके के अंदर जब निकलता हूँ लोगों के आ, सियासत में तो मैंने एक साल पहले ज्वाइनिंग की दी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह लोगों की खिदमत करते हुए मुझे बीस साल हो गए हैं। तो अब मेरे इलाका में कोई बंदा ऐसा नहीं है जो मुझे ऐसा कह सकेगा नहीं यार ये जब आ जाएगा तो आंखें फेर लेगा। जो बंदा पहले से ही ये काम करता आ रहा है, जो अपने इसका एक शौक़ है कि उसका उसका एक पैशन है कि लोगों की खिदमत करना, लोगों को साथ लेके चलना, लोगों को प्रॉब्लम से निकालना, तो वो बंदा सियासत में आके और ज़्यादा करेगा कि कम कर देगा।
अच्छा, एक और चीज़ देखें आप, क्योंकि ख़ुद अभी यंग हैं, और ऑब्वियसली जो यंग बंदा होता है वो यंग लोगों के जो मसाइल हैं उनको ज़्यादा अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर सकता है। एक अगर हम पीटीआई की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यूथ पर बहुत काम किया। पाकिस्तान की आबादी का जो ज़्यादा हिस्सा है वो हमारी नौजवान नस्ल पर मुश्तमिल है, और अगर हम पीटीआई की बात करें तो using the social media platforms या मुख्तलिफ़ मीडियम्स को इस्तेमाल करते हुए यूथ की जो पावर है वो भी गेन की गई, उनकी जो ऑब्वियसली जो उन उनके साथ एक कनेक्शन जो था वो बिल्ड किया गया। अभी अगर हम देखें तो पीएमएलएन जो है वो उस तरह से यूथ के साथ कनेक्ट नहीं कर पाई। तो what do you think PMLN को पर्टिकुलरली इस शोबे में यूथ के साथ अपना राब्ता मजबूत करने के लिए क्या ज़रूरत है, और फिर इस वक्त नौजवानों के मसाइल क्या क्या हैं आपको लगता है जो कि हल करना मकसूद है, लाजमी करने चाहिए?
बिल्कुल आप बहुत अच्छा क्वेश्चन किया। ये मैं समझता हूँ कि यूथ को पीटीआई ने या पीटीआई में यूथ का जाना, ये भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग की एक नून की एक खामी थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में चूँकि सीनियर सियासतदान थे, सीनियर्स लोग थे, वो कहीं लेफ़्ट राइट होते तो यूथ को मौका मिलता। यूथ को मौका नहीं मिला और यूथ ने देखा कि इस तरफ मैं एक, एक जगह पे आप अप्लाई करते हैं, नौकरी अप्लाई करते हैं, किसी चैनल में जाते हैं, किसी जगह आप अप्लाई करते हैं, आपको जब नहीं मिलता आप ऑप्शन दूसरी ढूंढते हैं। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने यूथ को मैं समझता हूँ उस तरीके से चांस नहीं दिया, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारी जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं मरियम नवाज़ साहिबा, वो बहुत भरपूर तरीके से इस बात इस पर तवज्जो दे रही हैं और इस दफ़ा उनका इरादा भी है इलेक्शन के अंदर, लाइक जिस तरह मैं आके आपके सामने बैठा हूँ कि थर्टी थर्टी परसेंट यूथ को वो अकोमोडेट करेंगी, थर्टी परसेंट यूथ को वो आगे लाएंगी, इनको टिकटें देंगी। अब पहले भी यूथ हमारे पास थी, पहले भी यूथ हम हम आना चाहती थी, ज्वाइन करना चाहती थी, अब उनको ऑप्शन ही नहीं मिलता था, उनको आगे किया ही नहीं जाता था। अब ये मेरी पार्टी ने रियलाइज़ किया है कि यूथ का हमारे साथ होना मस्ट ज़रूरी है, जो कि हमारे सीनियर सियासतदान थे उनको हटाया भी नहीं जा सकता था। लेकिन अब जब से मैडम आगे आई हैं, मैडम मरियम नवाज़, उन्होंने आके इसको प्रमोट करना शुरू किया और बहुत से अब यंग स्टूडेंट कॉलेजेस के, यूनिवर्सिटीज़ के, मैं देखता हूँ, चूँकि मैं भी डील कर रहा हूँ, तो वो आ, आ रहे हैं और हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं और हमारे जलसों में भी आते हैं और हमारे साथ अब हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कंपेन भी चला रहे
बिल्कुल ठीक हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया अतहर साहब हमारे साथ शो का हिस्सा थे और पीएमएलएन का आइंदा आम इंतखाबात में अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाती है सो ऑब्वियसली उस टाइम पर चैलेंजेस क्या होंगे और उनको एड्रेस किस तरह से किया जाएगा।
हैं। जी welcome.
नवाज़ शरीफ साहब की वतन वापसी को लेकर इस वक्त मुस्लिम लीग नून ने क्या तैयारियाँ जो है वो कर रही है, इस पर हम बात कर रहे थे। व्यूअर्स, इसी के साथ ही हमारा आज का शो जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंचा। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात करेंगे अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे दीजिए इजाज़त।